बेहद ईमानदार अधिकारी मानी जाने वाली रश्मि महेश को 18 साल की सेवा में 20 बार स्थानांतरित कर दिया गया है। कर्नाटक के कैडर आईएएस अधिकारी रश्मि भ्रष्ट शिक्षा प्रणाली के खिलाफ लगातार लड़ रही हैं। उन्होंने मैसूर के प्रशासनिक प्रशिक्षण संस्थान के खिलाफ एक जांच की और उन्हें 2008 से 2014 के बीच 100 करोड़ रुपए की अनियमितताएं मिलीं। इस एक्सपोजर के जवाब में उस पर भीड़ ने हमला किया था। अतीत में उन्होंने चिकित्सा और इंजीनियरिंग कॉलेज की सीटों में जांच की थी जो राजनीतिक नेताओं द्वारा मैनेज की जाती हैं, जिसके परिणामस्वरूप उनका बार बार ट्रान्सफर होता रहा। यू सगायम नंबर सात तमिलनाडु के एक सिविल कर्मचारी यू सगायम को उनकी सेवा के 20 वर्षों में लगभग 20 बार स्थानांतरित कर दिया गया है। वह भ्रष्टाचार के खिलाफ विद्रोह के लिए प्रतिष्ठित हैं। वह अपनी संपत्ति सार्वजनिक करने वाले पहले आईएएस अधिकारी भी थे। मदुरै में अवैध ग्रेनाइट खनन पर उनकी दूरगामी जांच ने कई ज्ञात राजनेताओं और व्यापारियों के खिलाफ आरोप साबित किए। उन्होंने 5,000 से अधिक सब्सिडी वाले गैस सिलेंडरों को भी जब्त कर लिया जो घरेलू उपयोग के लिए थे, लेकिन अवैध रूप से रेस्तरां द्वारा उपयोग किए जाते थे। उन्होंने वोट खरीद के खिलाफ जांच की। जब उन्हें मदुरै कलेक्टर के पद से को ऑप्टिक्स के प्रबंध निदेशक पद के लिए स्थानांतरित कर दिया गया तो लोगों ने बहुत विरोध प्रदर्शन किया था। अंशुल मिश्रा नंबर छह अंशुल एक तमिलनाडु कैडर के आईएएस अधिकारी है। अपने थोड़े साल की सेवा में ही उन्होंने कुछ उल्लेखनीय उपलब्धियां अर्जित की हैं। मदुरै के कलेक्टर के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने लोगों की शिकायतों को संबोधित करने के लिए शिकायत कक्ष और फेसबुक पेज बनाकर प्रशासन में पारदर्शिता और जवाबदेही पेश की। उनका यह दृष्टिकोण बहुत सफल था क्योंकि वे लोगों द्वारा रिपोर्ट किए गए लगभग 80 परसेंट मुद्दों को सुधारने में सक्षम था। अंशुल ने अवैध ग्रेनाइट खदान पर कार्रवाई का नेतृत्व किया और आंगनवाड़ी श्रमिकों की उचित भर्ती प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाने के लिए श्रेय दिया जाता है। राजू नारायण स्वामी नंबर पाँच राजू केरल कैडर के आईएएस अधिकारी हैं और आईआईटी मद्रास के पूर्व छात्र हैं। वह भ्रष्टाचार के खिलाफ अपने क्रूसेड के लिए जाने जाते हैं। 22 वर्षों के अपने करियर में उन्हें 20 बार स्थानांतरित कर दिया गया था। उन्होंने भ्रष्ट राजनेताओं के हाथों से काम करने से इनकार कर दिया। इसके लिए उन्हें छुट्टी पर जाने के लिए भी मजबूर किया गया। राजू को कभी-कभी अपने जूनियर के साथ काम करने के लिए भी बोला जाता था। केरल मंत्री टी यू कुरुविला के खिलाफ उनकी जांच ने मंत्री को पद से इस्तीफा देना पड़ा। राजू कहते हैं, मेरी सेवा जीवन में मैंने हमेशा भ्रष्टाचार से लड़ा है। हमको हटा दिया जा सकता है, लेकिन अधिकारियों को नैतिकता नहीं छोड़नी चाहिए। मुद्दों पर दृढ़ स्टैंड लेने के लिए हमें जो सार्वजनिक प्रशंसा मिलती है वह हमें अपने कार्य के प्रति और ईमानदार बनाती है। दुर्गा शक्ति नागपाल नंबर चार दुर्गा शक्ति जैसी महिलाएं युवा लड़कियों के लिए एक प्रेरणा है।
जब वह अखिलेश यादव की समाजवादी सरकार के खिलाफ मस्जिद की दीवार को ध्वस्त करने के लिए टीम का नेतृत्व किया तो वे लाइमलाइट में आई। लेकिन राजनीतिक और सामाजिक कार्यकर्ता अलग सोचते हैं। राज्य में अवैध खनन के खिलाफ उनकी कार्यवाही ने राजनीतिक वर्ग को परेशान किया। उनके साथ उनके आईएएस अधिकारी पति अभिषेक सिंह को दलित शिक्षक के साथ दुर्व्यवहार के आरोपों के कारण निलंबन कर परेशान किया गया था। जब वह पंजाब में प्रशिक्षु आईएएस अधिकारी के रूप में काम कर रही थी तो उसने मोहाली में एक भूमि घोटाला उजागर किया था। बी चंद्रकला, नंबर तीन चंद्रकला इंटरनेट सनसनी बन गई थी जब उसका वीडियो वायरल बन गया जिसमें वे स्थानीय ठेकेदार और अधिकारियों को सड़कों के निर्माण के लिए निम्न गुणवत्ता वाली सामग्री का उपयोग करने के लिए डांट रही थी। भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ खड़े होने की उनकी काबिलियत ने उनको प्रतिष्ठा दिलाई। वह सोशल मीडिया पर बहुत सक्रिय है और अपने उत्कृष्ट कामों वाले लोगों को प्रेरित करती है। उनके काम की योग्यता के लिए उन्हें मोदी सरकार के स्वच्छ भारत मिशन के निदेशक नियुक्त किया गया था। अशोक खेमका, नंबर दो अशोक खेमका उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के हरियाणा कैडर के आईएएस अधिकारी हैं। उनके नाम को अक्सर उनके लगातार स्थानांतरण के समाचार के रूप में देखा जा सकता है। अपनी सेवा के 24 साल की अवधि के भीतर उन्हें इक्यावन बार स्थानांतरित कर दिया गया है। वह कर्मठता और ईमानदारी का प्रतीक है। राष्ट्र की सेवा के लिए काम करने की उनकी प्रतिज्ञा उन्हें सबसे ज्यादा प्रोफाइल मामलों को उजागर करने से रोकती नहीं है। वर्ष 2012 में इस आईएएस अधिकारी ने डीएलएफ के साथ रॉबर्ट वाड्रा के बीस हजार करोड़ रुपए से पैंतीस हजार रुपए करोड़ भूमि सौदे का पर्दाफाश करने की हिम्मत की। ऐसे कई उदाहरण हैं जब उनके खिलाफ चार्जशीट दायर की गई है, लेकिन इससे उन्हें अच्छा काम करने से नहीं रोका। सत्येंद्र दुबे, नंबर एक सत्येंद्र दुबे एक भारतीय इंजीनियरिंग सेवा आईएएस अधिकारी थे, जिन्हें स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग निर्माण परियोजना में शामिल भ्रष्टाचार को उजागर करने के लिए अपने जीवन का भुगतान करना पड़ा। उन्होंने राष्ट्रीय राजमार्ग दो गोल्डन चतुर्भुज परियोजना का हिस्सा के औरंगाबाद बाराचट्टी खंड के निर्माण में चल रही भयंकर अनियमितताओं की खोज की, जब वे झारखंड के कोडरमा में परियोजना निदेशक थे। उन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी को एक पत्र लिखा जो उस समय प्रधानमंत्री थे। पत्र में राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई में प्रचलित भ्रष्टाचार को प्रकट किया गया था। अपनी पहचान को गुप्त रखने के अनुरोधों के बावजूद उनके पत्र को दूसरे मंत्रालय को भेजा गया था। उसके बाद कई खतरे हुए। उसके बाद उन्हें गया, बिहार में स्थानांतरित कर दिया गया, जहां 27 नवंबर 2003 को रहस्यमय परिस्थितियों में सड़क के किनारे उन्हें हत्या कर दी गई थी। सत्येंद्र ने 1990 में आईआईटी कानपुर से बीटेक सिविल और आईआईटी वाराणसी से एमटेक सिविल प्राप्त किया। उनकी मृत्यु के बाद आईआईटी कानपुर ने उनकी याद में एक पुरस्कार दिया, सत्येंद्र दुबे मेमोरियल अवार्ड, जिसे आईआईटी के पूर्व छात्रों को मानव मूल्यों को कायम रखने में उच्चतम पेशेवर व अखंडता प्रदर्शित करने के लिए दिया जाता है।